दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे on wings of courage, पंखों की साहस में। ये आपके महाराष्ट्र बोर्ड के इंग्लिश के क्लास टेन के सिलेबस में है। तो हम इसे स्टार्ट करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके सिलेबस के पूरे चैप्टर को कंप्लीट कर रहा हूं। जी हाँ, पूरे। और अब तक तो मैंने बहुत सारे चैप्टर्स के ऊपर ऑलरेडी वीडियोज़ बना दिए हैं। यदि आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोज़ को अब तक नहीं देखा तो ऊपर एक आई बटन होगा, आप सिंपली उसमें क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोज़ मिल जाएंगे। और मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आप हमारे इस चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आगे मैं जब भी आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। और आगे तो मैं बहुत सारे वीडियोस को बनाने ही वाला हूं आपके सिलेबस से रिलेटेड, तो Subscribe ज़रूर करें। और हाँ दोस्तों, इस चैप्टर को अब हम स्टार्ट करेंगे। एक और बात मैं आपको बता दूँ कि ये चैप्टर बहुत ही लंबा चौड़ा है और इसमें बहुत कुछ है पढ़ने के लिए, लेकिन जो जो नेसेसरी चीज़ है वही मैं आपको यहाँ पर बताऊँगा। साफ सीधे मैं कह दूँ कि आप इस वीडियो को देख लीजिए, आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये कहानी है एयरफोर्स मार्शल के बारे में। एयरफोर्स तो आप जानते होंगे, लेकिन आपको शायद ये नहीं पता होगा कि मार्शल क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, मार्शल उन्हें कहते हैं जो फाइव स्टार पोज में होते हैं, फाइव स्टार पोस्ट में होते हैं, यानी कि बहुत ही ऊंचा, यानी कि बड़े ओहदे वाले पोस्ट में होते हैं, उन्हें कहते हैं मार्शल। तो यहाँ पर किस मार्शल के बारे में पढ़ेंगे दोस्तों? यहाँ पर हम पढ़ेंगे अर्जन सिंह के बारे में। जी हाँ, अर्जन सिंह के बारे में, जो कि है icon of Indian military history. जी हाँ, ये इंडियन मिलिट्री हिस्ट्री के आइकन है और इनका जो बॉर्न डेट है वो है 1919 और ये डेथ हुए थे 2017 में, ये आप याद रखना। अब हमें यहाँ पर पता चलता है कि 1965 में इंडिया और पाकिस्तान के बीच में एक युद्ध हुआ था और ये जो युद्ध है ये हुआ था कश्मीर को लेकर। जी हाँ, कश्मीर को लेकर। और पाकिस्तान ने इस मिशन का नाम दिया था ऑपरेशन जिब्राल्टर और एक ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम। और ये जो युद्ध है ये स्टार्ट हुआ था अप्रैल 1965 में और ये एंड हुआ था 23 सितंबर में। और दोस्तों, इस युद्ध में खासियत क्या थी? इस युद्ध में खासियत ये थी कि ये जो फाइट है ना, इंडिया की तरफ से जो इस फाइट को लीड कर रहे थे वो थे इंडियन एयर फोर्स के अर्जन सिंह। जी हाँ, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। और अब हमें बताया जाता है कि अर्जन सिंह ने 60, जी हाँ, 60 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट उड़ाए हैं। जी हाँ, 60 से ज़्यादा सुनने में आसान है दोस्तों, लेकिन करने में ये बहुत ही मुश्किल है। और अर्जन सिंह ने ये जो इंडियन एयर फोर्स है ना, इसे one of the most potent air force बनाया ग्लोबली। जी हाँ, पूरे वर्ल्ड में इंडियन एयर फोर्स को सभी जानने लगे थे और fourth biggest in the world ये एयरफोर्स बन गया था, यानी कि इंडियन एयरफोर्स Fourth biggest of the world बन गया था, ये आप याद रखना। 2002 में रिपब्लिक डे के दिन अर्जन सिंह को इंडियन एयर फोर्स मार्शल घोषित किया गया था। जी हाँ, इसे सम्मानित किया गया था। और दोस्तों यहाँ पर दो और नाम हैं जिन्हें आप जान लीजिए, एक है सैम और दूसरा है के एम सी करियप्पा। तो ये दोनों कौन थे यहाँ पर मैंने लिख दिया, आप पढ़ सकते हो। अब हमें यहाँ पर बताया जाता है कि अर्जन सिंह को बहुत ही अच्छा नॉलेज था एयर पावर के बारे में और ये इसे बहुत ही अच्छे से अप्लाई भी करते थे। तो दोस्तों इनके बहुत ही अच्छे एक्शन के लिए, जी हाँ, जो वॉर हुआ था 1965 वाला इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, वहाँ पर इन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया था। तो इसीलिए जो वाई बी चौहान है, ये कौन है? ये है द डिफेंस मिनिस्टर. जी हाँ, ये एक डिफेंस मिनिस्टर है। तो ये अर्जन सिंह के बारे में लिखते हैं, Air Marshal Arjan Singh is a jewel of a person, quite efficient and firm, unexcitable but a very able leader. और अब हमें यहाँ पर बताया जाता है कि अर्जन सिंह को एक अवार्ड मिलता है जिसका नाम है D F C, distinguished flying cross. ये अर्जन सिंह को मिलता है supreme allied commander of South East Asia से। और दोस्तों ये जो अर्जन सिंह है ना, ये पहले पायलट बनते हैं इंडिया से जिन्हें ये अवार्ड मिलता है। अब 1938 में अर्जन सिंह सेलेक्ट होते हैं for the empire pilot training course. जी हाँ, और ये होता है रॉयल एयर फोर्स में, जिसे शॉर्ट फॉर्म में हम कहते हैं आर ए एफ। और अर्जन सिंह रिटायर होते हैं यहाँ से 1969 में। और इनका जो एजुकेशन है वो होता है दोस्तों, यानी कि ये अपने एजुकेशन को कंप्लीट करते हैं मॉन्ट गो में से। अब हम बात करते हैं 1949 के बारे में। 1949 में अर्जन सिंह जो है वो अब प्रमोटेड हो जाते हैं, यानी कि इनका प्रमोशन हो जाता है और इन्हें मिल जाता है रैंक ऑफ एयर कॉमोडोर और एयर ऑफिसर कमांडिंग इन्हें मिल जाता है, जो कि आगे जाकर कहलाता है western air command. Towards the end of 1962 war, जी हाँ, उन्नीस सौ बासठ में एक जंग हुआ था, तो उसके एंड में he was appointed as the deputy chief of the air staff. जी हाँ, ये एक डेप्यूटी चीफ बन चुके थे एयर स्टाफ के, and he became the vice chief of the air staff in 1963। तो यहाँ पर हमें पता चला कि डेप्यूटी चीफ ये बने थे 1962 में और 1963 में ये बन गए थे vice chief of the air staff. अब हमें पता चलता है कि 1965 में जब पाकिस्तान ने लॉन्च किया था ऑपरेशन ग्रैंड स्लैम, उस वक्त अर्जन सिंह बहुत ही अच्छे से लड़े थे। और दोस्तों आगे जाकर इन्हें अवार्ड भी मिलता है, वो ऐसा वैसा अवार्ड नहीं है, वो है पद्मा विभूषण। आप सभी जानते होंगे इसके बारे में। अर्जन सिंह लेफ्टिनेंट गवर्नर बनते हैं दिल्ली का फ्रॉम दिसंबर 1989 टू दिसंबर 1990 और आखिरकार जनवरी 2002 में ये बन जाते हैं इंडिया के सबसे पहले 5 स्टार मार्शल। और दोस्तों यहीं पर ये चैप्टर को मैं एंड कर रहा हूँ।
तो आपने यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, लेकिन दोस्तों मैंने इस चैप्टर को ऐसे डिज़ाइन किया ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाता, क्योंकि बहुत चीज़ लिखा है। तो आपको मैं यही कहूँगा कि आप इस सिर्फ सिर्फ इस वीडियो को ना देखें, बल्कि एक बार आप बुक खोले, इस चैप्टर को ओपन करें और पहले लाइन से लेकर लास्ट लाइन तक पढ़ ले, क्योंकि मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि यूट्यूब के आप जितने भी वीडियोस को देख लो, जिन भी चैनल्स को खोल कर देख लो, अगर आप एक बार बुक से नहीं पढ़ोगे तो दोस्तों वो शायद आपके दिमाग में सही से नहीं हटेगा। ये स्टोरी बेस्ड नहीं है, ये ऑटोबायोग्राफी टाइप है। तो अगर आप स्टोरी बेस्ड सिर्फ पढ़ ले तो यूट्यूब से तो चलता है, लेकिन ये तो दोस्तों थोड़ा ये है ना, ऑटोबायोग्राफी है ना, तो आपको तो बुक खोलना होगा। तो बस यहीं पर एंड होता है ये चैप्टर। मिलूंगा आपसे बहुत ही जल्द अगले चैप्टर के साथ।